फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जो Thangam की रियल स्टोरी है वो KGF से आखिर क्यों मिलती जुलती है। फ्रेंड्स, वो हम आपको आज इसलिए क्यों इसलिए बता रहे हैं क्योंकि दोस्तों जब से ये इसका पहला चैप्टर रिलीज़ हुआ है तो दोस्तों ऐसा कई लोगों का मानना है कि ये KGF से मिलती जुलती है जो Thangam की जो रियल स्टोरी। चलिए दोस्तों हम आपको बताते हैं कि Thangam कौन था और वह क्या करता था। दोस्तों आप लोगों ने Thangam ke baare me तो सुना होगा क्योंकि इसकी जो चर्चे हैं दोस्तों बहुत ही ज़ोर शोरों से चल रहे हैं, क्योंकि जब से ये KGF movie का चैप्टर फर्स्ट आया है तो ऐसा माना गया है कि जो पहला चैप्टर है वो बिल्कुल हूबहू Thangam की ज़िंदगी से मिलता जुलता है। लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि ये उससे अलग है। चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों क्या है कि जो Thangam है और उसका जन्म जो है दोस्तों बेंगलोर के कर्नाटक के आसपास आ, माना जाता है ऐसा। और जो उनकी जो माता जी है वो दोस्तों आज भी जीवित हैं। फ्रेंड्स उन्होंने क्या है अपने बचपन में माता के लिए गरीबी में बहुत ही ज़्यादा दुख देखे, लेकिन फ्रेंड्स वो क्या इन सब चीज़ों को बदलना चाहता था। जैसे ही दोस्तों उसने इन सब चीज़ों को मतलब धीरे धीरे बदलते कि अपने माता के सपने को पूरा करने के लिए वो ऐसी दुनिया में चला गया जहाँ मतलब बहुत ही खूंखार और आ, कहना चाहिए कि कोलार गोल्ड फील्ड जैसे सोने की खदानें जैसे जो होती हैं दोस्तों वो वहाँ पे चला गया और उन लोगों का हिस्सा बन गया जहाँ पे मतलब चोरी करना, लूट मार करना ऐसा वो बनने लगा। वहाँ जाके दोस्तों मतलब उसने दूसरों के लिए अच्छे काम भी किए और अपनी माता के लिए, अपनी फैमिली के लिए उसने बहुत ही अच्छे काम किए दोस्तों। और दोस्तों लेकिन इसमें एक वो क्या खूंखार एक गैंगस्टर भी बन गया दोस्तों। ऐसा माना जाता है कि जो वीरप्पन था उसके बाद, उसके मरने के बाद अगर कोई दूसरा वीरप्पन कहा जाता है तो वो है Thangam को कहा जाता है दोस्तों। क्योंकि आ, ऐसा जब जब भी जब इसका नाम चलता था तो आ, बहुत ही डेंजर मतलब लोग बाग जो है इसकी बहुत सम्मान करते थे और Thangam का। दोस्तों इसे बेंगलोर का जो है रॉबिन हुड भी कहा जाता है क्योंकि यह लोगों के लिए उनकी मदद भी एक मदद का मतलब मसीहा भी बना हुआ था। और दोस्तों आ, साल दो हज़ार ऐसा माना गया है कि साल उन्नीस सौ संतानवे में एक पुलिस मुठभेड़ में इससे मार दिया गया था। और दोस्तों जब इसकी मृत्यु हुई थी तो यह 25 साल का था।
फ्रेंड्स, और इसलिए वीरप्पन के बाद इसे वीरप्पन जूनियर भी कहा जाने लगा। दोस्तों, इसके तीन भाई भी थे जिन्हें क्या गोली मारकर इनकी भी हत्या कर दी गई थी और जिनका नाम था सगायम, गोपी और जय कुमार। दोस्तों, इन तीनों भाइयों के साल 2003 में गोली मार के हत्या कर दी गई थी। और फ्रेंड्स, जो अपने Thangam थे आ, उन्होंने अपनी माँ के नाम पे ही एक पॉलिना गैंग बनाई थी, जिसमें वो लोग बहुत सारा साथ में जाके वो लोग सोने चांदी सब लूट के ले आते थे और कुछ सोना चांदी दोस्तों वो क्या गरीबों में भी बांट देते थे। फ्रेंड्स, जो Thangam जो थे वो क्या अपनी माँ से बहुत ही प्रेरित थे। वो अपनी माँ से बहुत ही प्रेम करते थे और अपनी मतलब माता को सुख देने के लिए और उनकी देखभाल के लिए मतलब हर प्रकार से अच्छे मतलब जो काम होते वो भी करते और साथ में जो दूसरों की भलाई होती दोस्तों वो भी इसमें किया करते थे दोस्तों। इसलिए उसने अपनी माँ के नाम पे एक पॉली गैंग भी बना रखी थी। फ्रेंड्स, लेकिन क्या है, Thangam की माता जी जो हैं दोस्तों आज भी जीवित हैं। उन्होंने क्या है अभी कुछ टाइम पहले ही KGF का जो पहला चैप्टर था उसमें ऐसा उन्होंने कहा था कि आ, मेरे जो बेटे हैं उनको क्या नकारात्मकता दिखाने की कोशिश की गई है। इस कारण से उन्होंने एक याचिका दायर की थी कि जब ये जब इसका दूसरा चैप्टर बने तो कृपया कर उसमें क्या ऐसा कुछ नकारात्मकता ना दिखाई जाए। और क्योंकि उनका मानना था कि ये उनकी ज़िंदगी से थोड़ा बहुत मिलता जुलता है। आ, लेकिन फ्रेंड्स, जो Thangam की जो रियल स्टोरी फ्रेंड्स वो बहुत ही अच्छी है फ्रेंड्स। मतलब एक उसको रॉबिन हुड भी।